अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। कहानी का नाम है हीरा और कांच। ये एक सबक आमोज कहानी है जो एक बाप अपने बेटे को सुनाता है। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। बाप अपने बेटे से कहता है कि एक बार एक बादशाह ने कांच के हीरे और असली हीरे एक थैली में डालकर ऐलान किया कि है कोई ऐसा जौहरी जो कांच और असली हीरे अलग कर सके। लेकिन शर्त ये थी, कामयाब जौहरी को मुंह मांगा इनाम और नाकाम का सर काट दिया जाएगा। दर्जन भर जौहरी सर कलम करवा बैठे, यानी अपने सर कटवा बैठे, क्योंकि कांच के नकली हीरों को कुछ इस महारत से तराशा गया था कि असली का गुमान होता था। इसके बाद ढिंढोरा सुनकर एक अंधा शाही महल में हाजिर हुआ। सलाम करने के बाद बोला कि मैं वो हीरे और कांच अलग कर सकता हूँ। बादशाह को हंसी आई और नाकामी की सूरत में सर कलम करने की शर्त बताई। अंधा हर शर्त मानने को तैयार हुआ। हीरों की थैली उठाई और महल से निकल गया। एक घंटे बाद हाजिर हुआ। उसके एक हाथ में असली और दूसरे हाथ में कांच के नकली हीरे थे। शाही जौहरियों ने तस्दीक की कि अंधा जीत गया है। बादशाह बहुत हैरान हुआ और उसकी हैरत की इंतहा न रही कि एक काम जो आंखों वाले न कर सके वो काम एक नाबीना मतलब एक अंधा कैसे कर गया। बादशाह ने अंधे से दरियाफ्त किया कि उसने असली और नकली की पहचान कैसे की। अंधा बोला, ये तो बहुत आसान है, मैंने हीरों की थैली कड़ी धूप में रख दी, फिर जो तपिश से गर्म हो गए वो नकली थे और जो गर्मी बर्दाश्त कर गए और ठंडे रहे वो असली थे। बादशाह ने अंधे की तारीफ की और इनाम इकराम से नवाज कर उसको रुखसत किया। अब बाप ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, इस कहानी से हमें सबक मिलता है कि बर्दाश्त, नरम मिजाजी, हलीमी, मतानत और मोहब्बत ही इंसानियत की मेराज है। जो गर्मी हालात को सह गया वो हीरा, जो ना सह सका वो कांच। अब पूरी कहानी सुनकर बेटे ने बाप से पूछा कि बाबा, इंसान आखिर कब तक बर्दाश्त करे, कब तक लोगों के ताने सहे, कब तक अपने गुस्से को पिए, आखिर बर्दाश्त की भी कोई हद होती है। बाबा मुस्कुराए और बोले, बेटा, उस वक्त तक सहना है जब तक हीरा न बन जाओ। तो बेटे ने पूछा, फिर उसके बाद क्या? बाबा बोले, फिर हीरा बनने के बाद हीरे पर कोई दबाव, कोई आग और कोई तपिश असर नहीं करती। जिस तरह चिकने गड्ढे पर पानी नहीं टिकता, उसी तरह असली पर कोई तीर, कोई नश्तर काम नहीं करता।